कई जीत बाकी हैं, कई हार बाकी हैं, अभी तो ज़िंदगी की सार बाकी है। यहाँ से चले हैं नई मंजिल के लिए, ये तो सिर्फ एक पन्ना था, अभी तो पूरी किताब बाकी है। दोस्तों, आज की कहानी एक ऐसी शख्सियत की है जिनका जीवन और व्यक्तित्व मानो इन पंक्तियों में पूरी तरह बयां होती हैं। ऐसा लगता है कि मानो ये पंक्तियां उन्हीं के जीवन के लिए रची गई हों। एक साधारण डॉक्टर से शुरू कर राज्य के बहुमुखी प्रतिभावान मुख्यमंत्री के पद तक पहुंचने का सफ़र इन पंक्तियों में मानो खुद को जाहिर कर रही हूँ। जी हाँ, आपने सही पहचाना। हम बात कर रहे हैं tripura के मुख्यमंत्री प्रोफेसर डॉक्टर manik saha के बारे में। डॉक्टर manik saha का जन्म 1953 के 8 जनवरी को हुआ था। उनके पिता थे माखनलाल साहा और उनकी माता हैं सूर्यबाला साहा। डॉक्टर manik saha के 6 भाई और 4 बहनें भी हैं। उन्होंने श्रीमती सपना साहा से 15 जुलाई 1985 को उनकी शादी हुई और उनके साथ डॉक्टर manik saha के 2 बेटियां भी हैं। इनमें से बड़ी बेटी अस्मिता साहा एक आई स्पेशलिस्ट हैं और छोटी बेटी का नाम त्रिशिता साहा है। एजुकेशनल कैरियर की अगर बात करें तो उन्होंने अपनी पढ़ाई सबसे पहले शिशु विहार स्कूल से शुरू की थी। नर्सरी से क्लास 1 तक पढ़ने के बाद उन्होंने महारानी तुलसीबती जूनियर बेसिक स्कूल में ज्वाइन किया और क्लास 2 से क्लास 5 तक की पढ़ाई वहां से कंप्लीट की। फिर वो बोजंग हायर सेकेंडरी स्कूल को उन्होंने ज्वाइन किया और क्लास 6 से 8 तक वहीं से पढ़ाई की। इसके बाद क्लास 9th में उन्होंने उमाकांता एकेडमी को ज्वाइन किया और 1971 में उन्होंने उमाकांता एकेडमी से अपनी पढ़ाई स्कूलिंग अपनी कंप्लीट की। इसके बाद उन्होंने एमबीबी कॉलेज ज्वाइन किया, लेकिन बाद में उन्होंने पटना गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज को ज्वाइन किया। वहाँ पे बीडीएस कोर्स करने के लिए उन्होंने एमबीबी कॉलेज छोड़ दिया और वहाँ से उन्होंने अपनी डिग्री हासिल की। बीडीएस की डिग्री उन्होंने 1981 में कंप्लीट की। 1981 के वो पास आउट रहे और उन्होंने जो यूनिवर्सिटी की फाइनल एग्जामिनेशन है उसमें चौथे पोजीशन को प्राप्त किया। इसके बाद बीडीएस की डिग्री ख़त्म होने के बाद उन्होंने tripura में वापस आकर प्राइवेट प्रैक्टिस किया और प्राइवेट प्रैक्टिस में वो करीब 6-7 साल तक बने रहे। इसके बाद उन्होंने 1988 में 1988 में गवर्नमेंट जॉब को ज्वाइन किया और tripura के हॉस्पिटल्स जैसे जीबी हॉस्पिटल, टीएमसी जो कि हापानिया में है, Udaipur government hospital, Bishalgarh government hospital, इन सारे जगहों पे काम किया और वापस टीएमसी में ज्वाइन किया। उनके टीएमसी में बाद में ज्वाइन करने के दौरान बाद में काम करते हुए उनको then government की ओर से सस्पेंड किया गया, लेकिन डॉक्टर manik saha ने उस डिसीजन पर एक केस फाइल किया और आखिरकार वो उस केस में जीत गए और इसके बाद उनको टीएमसी में ही डेंटल डिपार्टमेंट में एचओडी के पोजीशन पे अपॉइंट किया गया। बाद में उन्होंने लखनऊ के किंग्स जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी से एमडीएस कंप्लीट की और 1995 में वो पास आउट थे किंग्स जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी से। उन्होंने एमडीएस कंप्लीट करी थी ओरल एंड मैक्सिलोफेशियल सर्जरी में और वे गवर्नमेंट की तरफ से नॉमिनी रहे थे on the basis of merit. Oral और मैक्सिलोफेशियल सर्जरी में सर्जन के तौर पर जब उन्होंने 1995 में एमडीएस की डिग्री हासिल की, तब tripura स्टेट के वो पहले ऐसे सर्जन बने जिन्होंने मैक्सिलोफेशियल सर्जरी में ये एमडीएस डिग्री हासिल करी थी। एजुकेशन के साथ साथ डॉक्टर manik saha का इंटरेस्ट हमेशा से स्पोर्ट्स में भी बना रहा। अगर स्पोर्ट्स के अचीवमेंट्स की अगर बात करें तो स्कूल लाइफ से ही वो स्पोर्ट्स में बहुत एक्टिव थे। 1970 में, 1970 में उन्होंने tripura को रिप्रेजेंट किया पहले क्रॉस कंट्री एथलेटिक्स में, हैदराबाद में ये हुई थी, 1970 की ये बात है। इसके अलावा उनको 1970 में ही all Tripura best NCC cadet के पुरस्कार से भी नवाजा गया था। इसके अलावा एमबीबी कॉलेज से उन्होंने 1972 में 1500 मीटर की रेस, 800 मीटर की रेस और बैडमिंटन में वे विनर रहे। 1970 में ही वे बैडमिंटन चैंपियनशिप बिलोनिया में स्थित हुई थी और वो Tripura state inter school sports competition थी, उसमें बैडमिंटन के विनर भी रहे। इसके अलावा 1973 में इंडोर में एक लॉन्ग डिस्टेंस रेस अनुष्ठित की गई थी, वहाँ पे विनर रहे 5000 मीटर की रेस में। 1978 में ईस्टर्न यूनिवर्सिटी के बैडमिंटन चैंपियनशिप में वे विनर रहे जो पटना में हुई थी। उसी साल इंटर यूनिवर्सिटी बैडमिंटन चैंपियनशिप के भी वे रनर अप रहे थे जो कि मुंबई में हुई थी। 1974 में स्टेट चैंपियन भी रहे बैडमिंटन में और उसी साल 1974 में वे सदर वेस्ट डिस्ट्रिक्ट के बैडमिंटन चैंपियन भी रहे। बैडमिंटन और एथलेटिक्स के साथ साथ वे फुटबॉल में भी काफ़ी इंटरेस्ट रखते थे। संघश्री क्लब से और उमाकांत स्कूल से उन्होंने फुटबॉल में पार्टिसिपेशन किया। स्कूल और कॉलेज लेवल में वे क्रिकेट में भी काफ़ी इंड्यूस थे, इंक्लूडेड थे। जब वो गवर्नमेंट जॉब में थे उसी दौरान 2018 में उनको tripura स्पोर्ट्स काउंसिल के वाइस चेयरमैन और इंचार्ज सेक्रेटरी के रूप में भी उनको इंस्टॉल किया गया। अगस्त 2018 से वो इसी पोस्ट पे बने हुए हैं। 2021 में टीसीए के सेक्रेटरी के रूप में भी उनको अपॉइंट किया गया। आज के वीडियो को हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अगले वीडियो में हम बात करेंगे उनकी राजनीतिक उतार चढ़ाव के बारे में और साथ ही साथ बयां करेंगे उनकी मुख्यमंत्री बनने की कहानी। तो बने रहे अगले वीडियो तक।
अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।